वेलकम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Law Article और आज हम बात करेंगे जमानत के शर्तों का उल्लंघन के बारे में। क्या कोई अपराधी के द्वारा जमानत की शर्तों का उल्लंघन किया जाना अपराध है अथवा नहीं? क्या उस पर कार्रवाई हो सकता है अथवा नहीं? तो चलिए शुरू करते हैं। जब कोर्ट के द्वारा किसी अपराधी को जमानत दी जाती है तो उसे कुछ शर्तों को सख्त रूप से पालन करने का निर्देश दिया जाता है। जमानत के शर्तों में आमतौर पर होने वाले शर्त जैसे कि तारीख पर पेश होना, अपोजिट पार्टी अथवा गवाह को किसी प्रकार का धमकी न देना, देश छोड़कर नहीं जाना, बेल बॉन्ड भरना आदि होता है। भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ उनतीस ए के तहत यदि कोई अपराधी जो न्यायालय द्वारा जमानत पर छूटा है और जानबूझकर बिना किसी उचित कारण के केस के तारीख पर पेश नहीं होता है अथवा किसी प्रकार से जमानत के शर्तों का उल्लंघन करता है तो कोर्ट द्वारा उसकी जमानत को रद्द कर दिया जाता है और वह धारा दो सौ उनतीस ए के तहत अपराधी होगा। जमानत के शर्तों का उल्लंघन करने पर दंड का प्रावधान। जब कोई अपराधी जमानत के शर्तों का उल्लंघन करता है तो उस पर IPC की धारा दो सौ उनतीस ए के तहत मामला दर्ज किया जाता है। यह अपराध संज्ञेय एवं अजमानतीय अपराध होता है। इस अपराध के लिए एक वर्ष तक की सजा अथवा जुर्माना अथवा दोनों हो सकता है। अर्थात यदि कोई व्यक्ति जो जमानत पर रिहा है जमानत के शर्तों का उल्लंघन करता है तो उस पर IPC की धारा दो सौ उनतीस ए के अंतर्गत एक वर्ष की सजा अथवा जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है।